SEL and social awareness. How does social and emotional learning help in developing social awareness among students? जब हम सोशल एंड इमोशनल लर्निंग की बात कर रहे होते हैं तो वहाँ पर सोशल फैक्टर्स की कंसिडरेशन जो है वो बेहद ज़रूरी है। और जहाँ पर student social and emotional learning पर तवज्जो दे रहा होता है या दे रही होती है तो वहाँ पर सोशल अवेयरनेस जो है वो ऑटोमेटिकली आ जाती है। हम जब सोशल अवेयरनेस की बात करते हैं तो वहाँ पर हम ये देख रहे होते हैं कि स्कूल जो है वो एक सोशल एनवायरनमेंट है। अब स्कूल का जो सोशल एनवायरनमेंट है वहाँ पर दूसरों का पर्सपेक्टिव भी इम्पोर्टेंट है और वहाँ पर यह भी इम्पोर्टेंट है कि हम दूसरों की ख्वाहिशात का और उनके जज्बात का ख्याल रखें। So it is important to listen to others and it is important to have good perspective taking and at the same time it is important to empathize with others. जब आप सिर्फ अपनी बात करते हैं और आपकी ये कोशिश होती है कि आपकी बात को ही माना जाए और उसको सराहा जाए, तो ये एक गलत कॉन्सेप्ट है। स्कूल सेटिंग में क्लासरूम के अंदर या क्लासरूम के बाहर आप हर वक्त एक सोशल इंटरेक्शन कर रहे होते हैं। सोशल इंटरेक्शन जो है वो बहुत सी तरह के होते हैं, जिसमें टीचर रिलेटेड सोशल इंटरेक्शंस हो सकते हैं या स्टूडेंट रिलेटेड सोशल इंटरेक्शंस हो सकते हैं। तो इन सब में जो चीज़ बहुत ज़रूरी है वो पर्सपेक्टिव टेकिंग है। आमतौर पर यह देखा गया है कि स्कूल में ग्रुप वर्क तो दे दिया जाता है, मगर ये नहीं सिखाया जाता कि ग्रुप में बैठ के काम कैसे करना है। तो वहां पर पर्सपेक्टिव टेकिंग करना बहुत ज़रूरी है। दूसरों को सुनना और उनकी बात को एक्सेप्ट करना उतना ही ज़रूरी है जितना अपनी बात को कहना और अपनी बात को मनवाना है। तो ये चीज़ें जो हैं ये बहुत अहम हैं और इनमें टीचर्स का ट्रेन होना और इन चीज़ों को सिखाना बहुत ज़रूरी है। पर्सपेक्टिव टेकिंग टीचर सिखाते हैं। जब क्लासरूम में टीचर ये कहते हैं कि जो मैं कह रहा हूं या कह रही हूं वो बिल्कुल दुरुस्त है और जो आप कह रहे हैं वो गलत है, तो वहां पर this is what we call wrong perspective taking. जो स्टूडेंट और teachers they both learn from each other. Learning is a two way process. I learn from you, you learn from me. So teachers need to first model perspective taking, they need to model em- empathy, and then they should expect students to learn these behaviors. So ये दो चीजें बेहद अहम हैं। इसके अलावा जो सोशल अवेयरनेस है उसमें एप्रिसिएशन ऑफ अदर्स भी बेहद ज़रूरी है। अगर आप ये समझते हैं कि आपको अप्रिशिएट लोग करें तो ये इसका भी ख्याल रखें कि आप भी दूसरों को अप्रिशिएट करें and try to realize the existence of others. This is something which is very very important. There are similarities and differences in human behaviors and that must be respected. सब लोग एक जैसे नहीं होते, सबके ख्यालात एक जैसे नहीं होते, आदात मुख्तलिफ होती हैं, तो इन चीज़ों को एक्सेप्ट करना और इसके साथ साथ उनको अपने साथ लेकर चलना बहुत ज़रूरी है।
इसमें जो आप माशरे में रहने के तौर तरीके सीखते हैं और इसका आगाज़ जो है वो क्लासरूम से ही होना चाहिए। टीचर्स को स्टूडेंट्स को ये सिखाना चाहिए कि वो एक दूसरे को एक क्लासरूम में किस तरह बर्दाश्त करते हैं और एक दूसरे को एक्सेप्ट कैसे करते हैं, एक दूसरे की सिमिलैरिटीज और डिफरेंसेस जो हैं उनको कैसे एक्सेप्ट करते हैं। So these are important issues which are basically taught through social awareness. इसके साथ साथ we need to recognize that there are different kinds of resources. For example, family, community, school, all of these things are various resources. और उसमें सोशल अवेयरनेस जो है वो कैसे आ सकती है। जब आप एक फैमिली में रहते हैं तो वहाँ पर भी जो है आपको सोशल अवेयरनेस देनी पड़ती है, दूसरों के एग्जिस्टेंस का, दूसरों के होने का ख्याल करना पड़ता है। इसी तरह जब आप कम्युनिटी में मूव करते हैं तो आपको इसका ख्याल करना पड़ता है कि आपकी वजह से किसी दूसरे को तकलीफ ना पहुंचे, आपके होने से किसी कोई दूसरा जो है किसी मुश्किल का शिकार ना हो। इसी तरह स्कूल लेवल के ऊपर भी सोशल अवेयरनेस वहां काम आती है जहां you you exist in in an amiable manner with others, which means कि आपकी एग्जिस्टेंस से किसी दूसरे को कोई नुकसान नहीं पहुंच रहा बल्कि फायदा पहुंच रहा है। So social awareness is a big concept and social awareness comes through social and emotional learning. So that is why we say that it is very important to have these principles in the school. It is important to have social and emotional learning in the schools so that social awareness can be raised to the maximum level.